नमस्कार, आप सभी का AGAINSTCORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे suchna ka adhikar adhiniyam 2005 RTI एक्ट के तहत जिला पदाधिकारी कार्यालय मधेपुरा बिहार में हुए भ्रष्टाचार का खुलासा RTI से कैसे किया गया है, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। साक्ष्य सहित आप लोगों को मैं दिखाने जा रहा हूँ, आप लोग बिना स्किप किए हुए इसे अवश्य देखेंगे। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें, जिससे भ्रष्टाचार के खिलाफ RTI का प्रयोग आप लोग भी आसानी से कर कर भ्रष्टाचार के खिलाफ दोषी लोक सूचना पदाधिकारी को भी जेल भिजवाने का कार्य कर सकते हैं। तो चलिए आप देखें, यह मैं जिला पदाधिकारी कार्यालय से सूचना मांगा था। जिला पदाधिकारी कार्यालय, जिला मधेपुरा, पिन कोड इतना, मेरा नाम पता है। एक इसमें DCLR भूमि सुधार उप समाहर्ता उदा किशनगंज मधेपुरा द्वारा गलत ढंग से एक आवेदन पर नामांतरण अपीलवाद पर गलत ढंग से एक आदेश पारित किया गया था और उसे अंचलाधिकारी को शीघ्र 30 दिन के अंदर कार्रवाई कर सूचित करने के लिए कहा गया था, जो मुझे उसकी प्रतिलिपि नहीं दी जा रही थी, इसलिए मैंने इस पर आपत्ति लगाते हुए एक आवेदन जिला मधेपुरा पदाधिकारी के समक्ष एक आवेदन प्रेषित किया था। इसी संबंध में मैंने यह सूचना मांगी थी। तो आप लोग देख रहे हैं, मैंने चार बिंदुओं पर सॉरी लगभग तीन बिंदुओं पर मैंने सूचना मांगी है। मैंने अंचलाधिकारी आलमनगर जिला मधेपुरा के कार्यालय में भूमि सुधार उपसमाहर्ता उदा किशनगंज के नामांतरण अपीलवाद संख्या इतना के आदेश पर आपत्ति दर्ज करते हुए श्रीमान जिला पदाधिकारी मधेपुरा को एक प्रतिलिपि डाक द्वारा दिनांक अठारह दस इक्कीस को प्रेषित किया था। मैं जानकारी चाहता हूँ कि पहला आपत्ति हेतु प्रेषित आवेदन पर जिला पदाधिकारी का क्या आदेश प्राप्त हुआ है। दूसरा, मेरे आवेदन पर अब तक की गई कार्रवाई की दैनिक प्रगति रिपोर्ट दी जाए, जैसे मेरा आवेदन कब किस अधिकारी के पास पहुंचा या उसके पास कब तक रहा और इस दौरान इस संबंध में क्या कदम उठाए गए। तीसरा, जिला पदाधिकारी द्वारा किए गए आदेश की प्रमाणित छायाप्रति यथाशीघ्र चाहता हूँ। प्रेषित आवेदन की छायाप्रति संलग्न है। मैंने दस रुपये का पोस्टल ऑर्डर दिया था सूचना प्राप्त हेतु। यह मेरा हस्ताक्षर, नाम पूरा पता है। मैं भागलपुर ज़िले से, बिहार से बिलोंग करता हूँ। मैंने यह सूचना पंद्रह दस दो हज़ार इक्कीस को मांगा था, जिसमें मैंने द्वितीय अपील भी दायर किया था। आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ, यह द्वितीय अपील में सुनवाई होने वाली है।
यह द्वितीय अपील में सुनवाई के बाद जिला पदाधिकारी कार्यालय के पीआईओ द्वारा मुझे यह सूचना प्रदान की गई कि इस आवेदन पर अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है और यह सूचना मुझे अब परसों व्हाट्सएप के माध्यम से दी गई है, जिसका मैं आप लोगों को स्क्रीन के ऊपर ही आप लोगों को वह पूरा डिटेल्स ही मैं दिखाऊंगा, जिसमें आप लोग भी इस प्रकार आप शिकायत करेंगे। या जिला पदाधिकारी कार्यालय में भेजे गए आपत्ति पत्र से संबंधित प्रतिलिपि की यह प्रति है, आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ। यह प्रतिलिपि मैंने विभाग को भी भेजी थी, आप लोग देखें। पहला प्रतिलिपि मैंने जिला पदाधिकारी जिला मधेपुरा को भेजी, दूसरा अपर मुख्य सचिव राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग बिहार को भेजी थी। इस तरह और भी कार्यालय को मैंने यह प्रतिलिपि भेजी थी। इसी संबंध में मैंने सूचना की मांग की थी, लेकिन न तो इस आवेदन पर जिला पदाधिकारी कार्यालय द्वारा कोई कार्रवाई की गई और न ही ससमय मुझे सूचना दी गई थी। इस कारण मैंने द्वितीय अपील दायर किया है, जिसकी सुनवाई होने वाली है। आप लोगों को उस आदेश की भी प्रति दिखाई जाएगी जो सूचना आयोग का आदेश होगा। इस प्रकार के आदेश सूचना से संबंधित जानकारी हेतु इस चैनल से अवश्य जुड़ें और मैंने जो लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा दिए प्रतिलिपि को मैं आप लोगों को स्क्रीन पर ही सबसे ऊपर ही उसे सेव करके डालूंगा, जिसे आप लोग आसानी से देख सकें। जय हिंद।